हेलो फ्रेंड्स, मैं पूजा सक्सेना फिर से आपके सामने हाजिर हुई हूँ। जैसा कि आप लोगों को पता है कि भाई एक सीरीज़ हमारी टेंथ की चल रही है, एक सीरीज़ हमारी ट्वेल्थ की चल रही है। ट्वेल्थ टेंथ की वीडियोस में हम लोग चैप्टर नंबर एट्थ नाइन्थ कवर कर चुके हैं। अब बारी है चैप्टर नंबर थ्री की। वैसे मैं कह सकती हूँ कि graphical method exam point of view से तो लेस इम्पोर्टेंट है, लेकिन हमें पैटर्न आना चाहिए कि किस तरीके से क्वेश्चंस को डील किया जाए। Which of the following pairs of linear equations are consistent oblique inconsistent if consistent obtain the solution graphically. देखिए फ्रेंड्स, हमसे बोला है कि भाई चेक करके बताइए कि लीनियर इक्वेशन कंसिस्टेंट है या इनकंसिस्टेंट है। यदि कंसिस्टेंट है तो भाई उसका सॉल्यूशन आप ग्राफिकली हमें बता दीजिए। तो अब हम क्या करेंगे, x plus y is equals to five और two x plus two y is equals to ten. ये मेरे पास में क्वेश्चन नंबर फोर्थ का फर्स्ट पार्ट है फ्रेंड्स, ठीक है। यहाँ से आप ज़रा देखिए, सबसे पहले चेक करें कि कंसिस्टेंट है या नहीं है। तो a one is equals to one, b one, देखिए x का कोफिशिएंट ए वन कहलाएगा, y का कोफिशिएंट बी वन कहलाएगा और ये कहलाएगा हमारा सी वन। और ये क्या है, a two is equals to two, b two is equals to two और c two is equals to हम कह सकते हैं हमारा क्या है, सी टू है हमारा टेन। तो मैंने a one upon a two निकाला, मेरा आया वन बाई टू। फिर मैंने b one upon b two निकाला तो मेरा आया वन बाई टू। फिर मैंने क्या किया, c one upon c two निकाला जो कि है फाइव और ये है टेन, तो फाइव बाई टेन यानी कह सकती हूँ मैं मेरा ये भी आंसर आया वन बाई टू। ठीक है फ्रेंड्स, अब a1 upon a2 equal to b1 upon b2 is equals to c1 upon c2. It means क्या है, फंक्शन सॉरी इक्वेशंस जो हैं कंसिस्टेंट तो हैं ही। और ये क्वेश्चन कह रहा है यदि कंसिस्टेंट हैं तो इन्हें ग्राफिकली रिप्रेजेंट कर दीजिए। यदि मैं इसकी बात करूं तो ये क्या है मेरा x plus y is equals to five. दूसरी इक्वेशन है मेरे पास में two x plus two y is equals to ten, two से डिवाइड दिया पूरे इक्वेशन में तो x plus y is equals to five. अब दोनों ही एक इक्वेशन है, अब इन्हें ग्राफिकली रिप्रेजेंट कर लेते हैं। ग्राफिकली रिप्रेजेंट करने के लिए मैंने इस तरीके से टेबल बना ली है। मैंने कहा ये x है, ये y है। अब मैंने इसमें y की वैल्यू चाहूँ तो आप इसे ऐसे रख सकते हो, y is equals to five minus x. x की वैल्यू रखते जाइए, y की वैल्यू आती जाएगी। मैंने x की वैल्यू सपोज रख ली वन, वन रखते ही y की वैल्यू आ गई फोर, x की वैल्यू रख ली मैंने टू, y की वैल्यू आ गई थ्री, x की वैल्यू रख ली मैंने थ्री तो फाइव माइनस थ्री तो y आ गया टू, x की वैल्यू मैंने रख ली फोर तो y कितना आ गया फाइव माइनस फोर यानी वन आ गया। अब ग्राफिकली और इसे रिप्रेजेंट कर देते हैं। तो देखिए ज़रा, यहीं ड्रॉ कर लेते हैं। ये है पॉजिटिव एक्स एक्सिस, ये है नेगेटिव एक्स एक्सिस, ये है पॉजिटिव वाई एक्सिस, ये है नेगेटिव वाई एक्सिस। तो यहाँ मैं वन सेंटीमीटर की जो डिस्टेंस है उसको मैं एक एक ब्लॉक कंसीडर कर रही हूँ। तो यहाँ मैंने कहा प्लस का वन, प्लस का टू, प्लस का थ्री, प्लस का फोर, प्लस का फाइव, प्लस का six, minus one, minus two, minus three, minus four, minus five. ये हो जाएगा one two three four five six, और नीचे वाले हो जाएंगे आपके माइनस के, तो one two three four five six. ठीक है, अब x is equals to one पे y is equals to four, देखिए x is equals to one पे y is equals to क्या मिल रहा है, फोर मिल रहा है। तो एक पॉइंट मेरा करिए x पे वन चले, y पे यहाँ से फोर चले, तो एक पॉइंट मुझे यहाँ मिल गया। अगला है x पे तो टू चलिए, तो एक और टू, वन और टू, और y पे कितना चलना है, y पे मुझे चलना है थ्री, तो इस तरीके से मुझे मिल गया एक पॉइंट। अब मैंने कहा x is equals to three, one two three, y पे कितना चलना है, y पे, y पे मुझे चलना है टू, तो एक पॉइंट मुझे मिल गया कुछ इस तरीके से। अब x पे चलना है मुझे फोर, वन टू थ्री फोर, और y पे कहाँ तक चलना है, केवल वन तक, तो एक पॉइंट मुझे मिल गया ये। तो इस तरीके से मुझे ये पॉइंट मिल गए। मैंने स्केल की हेल्प से इन सबको मिला दूंगी, तो ये जो मेरे पास इक्वेशन आएगी, ये जो है, ये मेरे पास जो लाइन आएगी, ये मैं कहूँगी कि ये सॉल्यूशन है। सॉल्यूशन कहूँ या मैंने क्या किया, मैंने ग्राफिकली रिप्रेजेंट कर दिया। अब क्योंकि इस लाइन के इनफाइनाइट सॉल्यूशन है तो हर पॉइंट इसका अपने आप में सॉल्यूशन ही है। चलिए फ्रेंड्स, फिर मिलेंगे अगली वीडियो में क्वेश्चन नंबर फोर्थ के अगले पार्ट के साथ में।